Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ krishna जी का फुल drawing ट्यूटोरियल शेयर करने वाली हूँ। बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया था मुझे कि krishna जी का फुल drawing ट्यूटोरियल बनाओ, तो वीडियो को एंड तक पूरा देखना और चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। मैं बैकग्राउंड से स्टार्ट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं कैमल आर्टिस्ट वाटर कलर का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने डीप ग्रीन और वाइट को मिक्स किया है बैकग्राउंड करने के लिए। लाइट एरिया करने के लिए वाइट की क्वांटिटी को बढ़ा देना। यहाँ पे मैं एक फ्लैट ब्रश को सर्कुलर मोशन में यूज़ कर रही हूँ जिससे बैकग्राउंड अच्छे से ब्लेंड हो जाए। लेफ्ट साइड के बैकग्राउंड को पिंक किया है मैंने रेफरेंस पिक के अकॉर्डिंग। इस साइड पे मैंने डीप ग्रीन, येलो और वाइट को मिक्स किया है। अब हम फेस को कलर करेंगे। फेस के लिए मैंने रेड, वाइट और येलो कलर को लिया है एंड तीनों को मिक्स किया है रेफरेंस पिक के अकॉर्डिंग। आप लोग अपने रेफरेंस पिक के अकॉर्डिंग तीनों कलर की क्वांटिटी को कम और ज़्यादा कर सकते हो। डार्क एरियाज बनाने के लिए इस कलर के साथ थोड़ा सा ब्राउन ऐड कर देना। पहले पिक के अकॉर्डिंग कलर फिल कर लेंगे हम, फिर उसके बाद ब्लेंडिंग। लाइट एरियाज के लिए मैंने वाइट को बढ़ा दिया।
चलो अब ब्लेंडिंग करते हैं। एक क्लीन और गीले ब्रश से ब्लेंडिंग करना। देखो ब्लेंडिंग के बाद drawing कितना स्मूथ हो गया। ड्राई होने के बाद हम लोग आईब्रोज को कलर करेंगे। यहाँ पे मैं ब्लैक और ब्राउन का यूज़ कर रही हूँ। आईब्रोज पर डायरेक्ट ब्लैक कभी मत यूज़ करना, फिर वो दिखने में बहुत बेकार लगता है। हमेशा ब्लैक के साथ ब्राउन मिलाकर यूज़ करना। आई लाइन पर भी मैं सेम कलर यूज़ कर रही हूँ। अब मैं शेडिंग के लिए ब्राउन कलर का यूज़ कर रही हूँ। आई बॉल्स पर पहले ब्राउन यूज़ करना, फिर उसके बाद black shading and then white से हाईलाइट। चलो अब लिप्स को कलर करते हैं। यहाँ पे हम लिप्स को पिंक कलर करेंगे एंड वाइट से हाईलाइट। यहाँ पे मैंने टीका बना दिया वाइट से। Then पगड़ी को हम येलो कलर करेंगे। डार्क शेडिंग के लिए हम डीप येलो यूज़ करेंगे और लाइट शेडिंग के लिए लेमन येलो। डीप येलो के साथ थोड़ा ऑरेंज मिक्स कर लेना। उसके बाद ब्राउन कलर से शेडोज ऐड कर देना।
Then pick के अकॉर्डिंग पगड़ी में फ्लावर और लिप्स ऐड कर देना। Then hair के लिए फिर से ब्राउन और ब्लैक यूज़ करना। अब हम लोग सबसे मेन चीज़ बनाएंगे। मयूरपंख के बीच में मैंने पहले डीप ब्लू, फिर sky blue and then orange and yellow add किया है। उसके बाद धीरे धीरे डीप ग्रीन से हल्के हल्के फेदर्स बनाना। हैंड पर भी फेस की तरह सेम कलर करना। फिर शैडो एरिया क्रिएट करने के लिए हम ब्लैक से शेडिंग करेंगे। Then pick के अकॉर्डिंग यहाँ पे मैं ब्लू कर रही हूँ। बॉर्डर के लिए येलो और वाइट को मिला लेना और ब्राउन से थोड़ा शेडिंग कर देना। Then हम कृष्णा जी का माला बनाएंगे येलो, पिंक, ग्रीन और वाइट से।
Then सूखने के बाद रेड और ब्राउन से थोड़ा डिटेल्स ऐड कर देना। चलो बैकग्राउंड में थोड़ा डिटेल्स ऐड करते हैं। आखिर में सामने वाला पिंक ट्री बना देंगे। तो ये आपके सामने है फाइनल रिजल्ट। और ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कमेंट और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Bye bye.